Good day to all of you. जैसे कि आप जानते हैं, वीक की पहली क्लास में कुछ नया सीखते हैं और उसके अगली क्लास में आप उस क्लास के प्रैक्टिस करते हैं। आज आपकी यह प्रैक्टिस क्लास है। इस क्लास में आप कल की क्लास का अभ्यास करेंगे और साथ में टूल मेनू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। आइए अभ्यास करने से पहले कुछ प्रश्न पूछ लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं सेक्शन विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? सेक्शन विकल्प की मदद से आप किसी पैराग्राफ अथवा किसी लाइन के चारों तरफ़ एक बॉक्स इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको वह लाइन अथवा पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा। अगर आप बिना सेलेक्ट किए हुए सेक्शन ऑप्शन का उपयोग करते हैं तो यह एक नए बॉक्स में बन के आ जाएगा, जिसमें आप टाइप भी कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि टेबल क्या होती है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? टेबल रो और कॉलम से मिलकर बनती है या आपके मैथ के नोटबुक की तरह दिखाई देती हैं, जिसके अंदर बहुत से बॉक्स होते हैं, जिन्हें सेल कहते हैं, और सेल को मिलाकर रो अथवा कॉलम बनते हैं। टेबल का उपयोग आप बहुत से कार्यों के लिए कर सकते हैं, जैसे कि किसी की लिस्ट बनानी हो ऑफ़िस के कार्य के लिए, रिपोर्ट कार्ड, कैलेंडर, स्टूडेंट के मार्क्स या उनके डिटेल्स इत्यादि बनाने के लिए करते हैं। क्या आप जानते हैं मर्ज सेल क्या है? मर्ज का मतलब होता है मिलाना यानी एक करना। मर्ज सेल का उपयोग दो या उससे अधिक सेल को एक सेल में करने के लिए करते हैं। क्या आप जानते हैं स्प्लिट सेल का उपयोग क्यों करते हैं? स्प्लिट का मतलब होता है अलग करना या टुकड़ों में बांटना। स्प्लिट सेल से आप एक सेल को एक से अधिक सेल में बदल सकते हैं अथवा टुकड़ों में कर सकते हैं। आप चाहें तो सेल को हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली में कर बांट बांट सकते हैं। क्या आप जानते हैं प्रोटेक्ट सेल से क्या होता है? प्रोटेक्ट सेल की मदद से सेल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, जिसकी मदद से उस सेल के अंदर कोई चेंजेस नहीं कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं प्रोटेक्ट सेल को अनप्रोटेक्ट कैसे करते हैं? प्रोटेक्ट सेल को अनप्रोटेक्ट करने के लिए आपको राइट क्लिक करके आए हुए ऑप्शन में सेल को सेलेक्ट करना है और फिर अनप्रोटेक्ट पर क्लिक करना होगा। क्या आप जानते हैं फॉर्मूला से क्या होता है? फॉर्मूला की मदद से आप टेबल में लिखे नंबर को जोड़ना, घटाना, मल्टीप्लाई करना, अर्थमेटिक यानी अंक गणित के क्रियाओं को कर सकते हैं।
अब आप अपने कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फ़ाइल को ओपन करें। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। अब एक पाँच बाई पाँच का टेबल बनाएँ जिसमें बुक की डिटेल हो, जैसे बुक नेम, बुक की संख्या, प्राइस प्राइस भी लिखी हो। क्या आपने टेबल को बना लिया है? अब आप एक रो को इंसर्ट करके दिखाएँ, उसमें एक और बुक्स की डिटेल लिख के दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि रो को कैसे इंसर्ट करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपको जिस Column या जिस रो के आगे आपको रो इंसर्ट करना है वहाँ पे अपने कर्सर को रखें, फिर उसके बाद अपने पॉइंटर को मेनू बार के टेबल विकल्प पे लेकर जाएं, इंसर्ट पे लाएं और फिर रो विकल्प को सेलेक्ट करें। वहाँ पे क्लिक कर दे, एक बॉक्स आएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आप नंबर को भी दे सकते हैं, कितने रो आपको लेने हैं। बाय डिफ़ॉल्ट एक आ रहा है। उसके बाद आपको जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है पोजीशन कि आपको कहाँ पे रखना है, जहाँ आपका कर्सर है उससे पहले या उसके बाद, दोनों में से किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब एक नया रो इंसर्ट हो गया। अब यहाँ पे आप जो भी चाहें डेटा ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे इस प्रकार से आप टेबल में एक नए रो को इंसर्ट कर सकते हैं। अब आप एक Column को इंसर्ट करके दिखाएं जिसमें बुक क्वांटिटी लिखी हो। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर अब Column को इंसर्ट करना सीखते हैं। जहाँ भी आपको एक नया Column ऐड करना है वहाँ पे अपने कर्सर को लेकर जाएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को मेनू बार के टेबल विकल्प पे लेकर आएं, क्लिक करें, यहाँ पे इंसर्ट पे जाएं, उसके बाद Column पे क्लिक करें। अब एक बॉक्स आएगा, यहाँ पे आपको Column के नंबर देना है, कितने Column चाहिए आप यहाँ से नंबर बढ़ा सकते हैं Column का और कम भी कर सकते हैं। पोजीशन को यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं कि आपका जब कर्सर है टेबल के अंदर उसके पहले चाहिए या उसके बाद। मान लीजिए हमें उसके बाद चाहिए तो हम आफ्टर सेलेक्ट कर लेंगे जो बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है, और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एक नया Column ऐड हो जाएगा।
आप नए Column को आप यहाँ से टेबल टूल बार के द्वारा भी इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पे इस Column के अंदर जो भी आपको डेटा बताया गया है वह टाइप करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप अपने टेबल के अंदर एक नए Column को ऐड कर सकते हैं। अब आप प्राइस वाले Column को स्प्लिट करके दिखाएँ, जिसमें आरएस और पैसे लिखे हुए हों। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो देखकर सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्प्लिट सेल विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, जिस सेल को भी आपको स्प्लिट करना है यानी कि दो भागों में बांटना है, वहाँ पे अपने कर्सर को रखें और उसके बाद अपने पॉइंटर को टेबल विकल्प पे लेकर आएँ। यहाँ पे क्लिक करें। अब इस बॉक्स के अंदर आप स्प्लिट को ढूंढें, यहाँ पे क्लिक कर दें, एक बॉक्स आएगा जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। पहला ऑप्शन है यहाँ पे स्प्लिट, कितने भागों में आप उसे बांटना चाहते हैं, क्योंकि हमें अभी दो में करना है तो यहाँ पे नंबर दो ही होगा। और कैसे रखना है, हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली। हमें हॉरिजॉन्टली रखना है तो हम उसे हॉरिजॉन्टली सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे, जिससे कि आपका यह सेल दो भागों में बट जाएगा, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। फिर टेबल पे जाएंगे, स्प्लिट सेल पर क्लिक करेंगे, नंबर को देंगे कितने भागों में बांटना है, उसके बाद वर्टिकली विकल्प को सेलेक्ट करेंगे, फिर ओके कर देंगे। ये आपका सेल जो है वर्टिकली दो भागों में बट जाएगा। अब नीचे आप पूरे सेल को सेलेक्ट कर लें, टेबल पे जाएं, स्प्लिट विकल्प पे क्लिक करें, वर्टिकली विकल्प यहाँ पे सेलेक्ट करें और ओके कर दें। अब देखें यहाँ पे आपने जो सेल सेलेक्ट किया था वह डिवाइड हो गया आपस में। अब यहाँ पे आपको जो कहा गया था टाइप करें आर एस और पैसे। इस तरह से आप अपने टेबल के सेल को स्प्लिट कर सकते हैं, यानी कि दो भागों में बांट सकते हैं। अब आप उसी Column को एक करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर अब मर्ज सेल विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं।
अभी आप सभी ने स्प्लिट सेल विकल्प का उपयोग किया। जिस सेल को भी आपको मर्ज करना है, उसे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे जो डेटा टाइप था उसे बैक स्पेस की के द्वारा डिलीट करें और फिर सेलेक्ट कर लें। उसके बाद टेबल पे जाएँ, मर्ज सेल पे क्लिक कर दें। अब देखिए ये सारे सेल आपस में मर्ज हो गए, यानी सारे सेल आपस में जुड़ गए। उसके बाद अब यहाँ पे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यह इन पूरे सेल को सेलेक्ट कर लें, अपने पॉइंटर को टेबल पे लेकर जाएँ, यहाँ पे क्लिक करें और फिर आप मर्ज सेल विकल्प पे क्लिक कर दें। अब देखें कि यह आपस में मर्ज हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप अपने पॉइंटर को टेबल से बाहर रखें और फिर इसे अंडू कर लें। अब एक सेल को सेलेक्ट कर लें, उसके बाद टेबल पे जाएँ, मर्ज सेल पे क्लिक कर दें। मतलब आपको अब एक एक सेल को सेलेक्ट करना है, मतलब आपको एक एक सेल को सेलेक्ट करना है और उसे मर्ज करना है, जैसे कि आपको बार बार वीडियो में दिखाया जा रहा है। अपने पॉइंटर को टेबल पे लेकर आएँ, सेल को सेलेक्ट करने के बाद और मर्ज सेल पर क्लिक कर दें। फिर अगले सेल को सेलेक्ट करें, टेबल पे जाएँ, क्लिक करें, मर्ज सेल को सेलेक्ट कर लें। फिर अब सबसे लास्ट वाले सेल को सेलेक्ट कर लें और इसे मर्ज सेल कर दें।
इस तरह से आप सभी सेलों को या इस प्रकार से टेबल के सेल को आपस में मर्ज कर सकते हैं। अब आप प्राइस वाले Column के नंबर के ऑर्डर को चेंज करके दिखाएँ। उसे घटते क्रम से बढ़ते क्रम में करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर अब सॉर्टिंग करना सीखते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने पॉइंटर को प्राइस के नीचे वाले सेल को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट आप किसी भी प्रकार से कर सकते हैं। उसके बाद अपने पॉइंटर को टेबल मेनू बार पे लेकर आएँ। फिर उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें, फिर सॉर्ट लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक कर दें। एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे की टाइप में क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे न्यूमेरिक सेलेक्ट करें, क्योंकि हम नंबर्स को, क्योंकि हम नंबर का सॉर्टिंग कर रहे हैं। यहाँ पे आप असेंडिंग को सेलेक्ट करें और उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आपके जो नंबर्स हैं वह ऊपर से घटते क्रम से शुरू होंगे और एंड में बढ़ते क्रम में चले जाएँगे। इस तरह से आप सॉर्टिंग विकल्प के द्वारा असेंडिंग और डिसेंडिंग कर सकते हैं। अब आप रो या Column के साइज को बढ़ा के दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए अब Column के विड्थ को बढ़ाना या कम करना सीखते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर क्लिक करें, उसके बाद मेनू बार के टेबल विकल्प पे लेकर जाएं, यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद अपने पॉइंटर को ऑटो फिट पे लेकर आएँ और फिर आप Column विड्थ पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है वीडियो में। यहाँ से आप Column के नंबर को दे दें और यहाँ पे कितना विड्थ रखना चाहते हैं यहाँ पे उसके नंबर को यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। कितने Column रखना है, एक, दो, तीन, जो भी Column रखना है आपको यहाँ पे नंबर उसके दे सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद विड्थ के साइज को यहाँ पे दे सकते हैं।
उसके बाद ओके कर दें। अब देखें कि Column का विड्थ बढ़ गया। दोबारा से पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लें, उसके बाद अपने पॉइंटर को टेबल मेनू बार पे ले जाएँ, क्लिक करें यहाँ पे। उसके बाद ऑटो फिट विकल्प पे क्लिक करें। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट Column इक्वली विकल्प को सेलेक्ट करें, जिससे कि आपका यह पूरा टेबल के Column जो है सारे बराबर एक विड्थ में आ गए। तो इस तरह से आप Column के विड्थ को बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं या उसको एक बराबर में यहाँ से कर सकते हैं। अब आप प्राइस वाले Column को फॉर्मूला की मदद से टोटल करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए अब नंबर्स को सम करना सीखते हैं। आप अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर रखें, उसके बाद टेबल पे जाएँ, क्लिक करें यहाँ पे, इंसर्ट पे जाएँ, फिर अपने पॉइंटर को Column पे लेकर आएँ, रो पे, रो पे लेकर आएँ, क्लिक करें, यहाँ पे एक बॉक्स आएगा और रो को इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, तीन रो को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद टेबल पे जाएं, उसके बाद मर्ज सेल पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह तीनों रो आपस में कंबाइन हो जाएगा, यानी कि जुड़ जाएगा। अब यहाँ पे अलाइनमेंट से सेंटर अलाइनमेंट सेट करें, उसके बाद टोटल टाइप करें यहाँ पे। फिर उसके बाद सबसे लास्ट वाले Column के नीचे या सबसे इसी लाइन में लास्ट सेल में अपने पॉइंटर को लेकर जाएं और यहाँ पे इक्वल टू के की को प्रेस करें, यानी बराबर के की को प्रेस करें। उसके बाद एस यू एम टाइप करें, सम। अब ब्रैकेट ओपन, उसके बाद जिन नंबर को आपको टोटल करना है उन नंबर के सेल को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद एंटर बटन का उपयोग करें, जिससे कि अब यह पूरे सेल का टोटल आ जाएगा जिसको आपने सेलेक्ट किया था। उनके जितने भी नंबर हैं सबके टोटल हो जाएँगे। इस तरह से आप टोटल कर सकते हैं। अब आप टेबल को टेक्स्ट में बदलकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। अब आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर लेकर आएँ। उसके बाद पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को टेबल मेनू बार के विकल्प पे लेकर आएँ। यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद कन्वर्ट विकल्प पे लेकर आएँ अपने पॉइंटर को। अब यहाँ पे आपको टेबल टू टेक्स्ट पे क्लिक करना है, क्योंकि आपको टेबल से टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे, जब आप क्लिक करेंगे एक बॉक्स आएगा जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आपको टैब सेलेक्ट करना है और ओके पर क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका जो टेबल है वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो आपके टेबल है वो टैब के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने बाय डिफॉल्ट वहाँ पे टैब सेलेक्ट किया था। इस तरह से आप अपने टेबल को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आइए टूल्स मेनू के कुछ बचे हुए विकल्प के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं मेल मर्ज विजार्ड से क्या होता है? मेल मर्ज एक बहुत ही महत्वपूर्ण ऑप्शन होता है, क्योंकि इससे आप अपने किसी दूसरे को अपने डॉक्यूमेंट को ईमेल कर सकते हैं, यानी कि भेज सकते हैं। इसके द्वारा एक से ज़्यादा या पर्सन को आप मेल भेज सकते हैं। मेल मर्ज विजार्ड की मदद से आप लेटर को बना सकते हैं और इन्वॉल्व के फॉर्मेट को बना सकते हैं। आप मेलिंग एड्रेस के फॉर्मेट को बना सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं मेल मर्ज का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो के द्वारा देखकर सीखते हैं कि मेल मर्ज विकल्प से हम किसी को लेटर कैसे सेंड कर सकते हैं या कैसे ईमेल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए वीडियो में दिखाया जा रहा है, मेनू बार के टूल्स विकल्प पर जाएँगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे, उसके बाद मेल मर्ज विजार्ड पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आएगा। यहाँ पे स्टेप्स और दूसरे साइड में select starting document for the mail merge आएगा। यहाँ पे by default use the current document select होता है। इनमें से आप किसी भी एक को सेलेक्ट करेंगे। आपको करंट डॉक्यूमेंट को भेजना है तो पहला वाला सेलेक्ट होगा। अगर नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है तो नया क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट, जो भी आपको करना है यहाँ से आप ले सकते हैं। मान लीजिए हमने क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट लिया, अब हम कोई नया डॉक्यूमेंट ले रहे हैं, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि सेलेक्ट अ डॉक्यूमेंट टाइप, कौन सा डॉक्यूमेंट लेना चाहते हैं, लेटर या ईमेल मैसेज। तो ये आपको देखना है कि आप क्या लेना चाहते हैं। मान लीजिए हमने ईमेल मैसेज सेलेक्ट किया, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब इंसर्ट एड्रेस ब्लॉक आएगा, यहाँ पे आपको सेलेक्ट एड्रेस लिस्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से हम एड्रेस को अगर हमारे कंप्यूटर के अंदर है तो हम एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप नया एड्रेस क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जो भी आप टाइटल देना चाहते हैं, किस बारे में ईमेल कर रहे हैं, वहाँ पे इसका टैग देंगे, टाइटल को देंगे, टाइप करेंगे यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद फर्स्ट नेम, फिर लास्ट नेम को टाइप करेंगे यहाँ पे, फिर कंपनी नेम को टाइप करेंगे, एड्रेस लाइन वन को टाइप करेंगे यहाँ पे, फिर उसके बाद आप एड्रेस लाइन टू को यहाँ पे टाइप करेंगे, सिटी टाइप करेंगे, यहाँ पे स्टेट, उसके बाद पिन कोड, कंट्री। अगर आपके पास इनकम्प्लीट है तो कोई नहीं, एड्रेस चल जाएगा। अगर पूरा एड्रेस है तो पूरे एड्रेस को टाइप करें। टेलीफोन नंबर, ईमेल एड्रेस जो भी है आप दे सकते हैं, जैसे कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है।
फिर उसके बाद जेंडर को दे सकते हैं, किसको आप भेज रहे हैं, मेल या फीमेल। उसके बाद आप ओके कर दें। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे, अब ये सेव करने को कहेगा कि आपको इसे सेव करना है। आप इसे अपने डेस्कटॉप पे सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए सेव पर क्लिक कर दें। यहाँ पे देखें वो एड्रेस सेव हो गया और फिर आप ओके कर सकते हैं यहाँ से। फिर उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे क्लिक कर दें। जो भी यहाँ पे टेक्स्ट देना चाहते हैं आप यहाँ से दे सकते हैं। अब प्रीव्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब उसका लेआउट यहाँ पे आ जाएगा। आप उसके पोजीशन को यहाँ से मूव कर सकते हैं, कहाँ पे रखना है आपको, अप में रखना है, डाउन में रखना है, नीचे की तरफ। यहाँ से आप उसके पोजीशन को दे सकते हैं एडजस्ट लेआउट के द्वारा। फिर आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा एडिट डॉक्यूमेंट का। इसके अंदर आपको रिसिप्ट आ जाएगा, कितने लोगों को आप भेज रहे हैं। उसके बाद उसके बाद आप एडिट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दें। अब देखें यहाँ पे मेल मर्ज का विजार्ड आ गया। यहाँ से आप रिटर्न कर लें, पीछे चले जाएं चेक करके। फिर आप वहाँ से एडिट करके चेंज कर सकते हैं। फिर आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। अब यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करें। यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं करना है आपको, नेक्स्ट पे जाना है। सेव, प्रिंट और सेंड द डॉक्यूमेंट ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे। अब यहाँ से save starting document, save merge document, save merge document विकल्प को सेलेक्ट करें। फ्रॉम यहाँ पे रिसिप्ट और जो भी है आ जाएगा। प्रिंट लेना चाहते हैं, प्रिंट का यहाँ पे आ जाएगा। प्रिंटर सेटिंग यहाँ से आ जाएगा। अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सपी डॉक्यूमेंट जो लिख कर आता है राइटर वो आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे send merge document as email करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस को यहाँ पे टाइप कर सकते हैं।
सब्जेक्ट को यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद सेंड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करें। अब देखिए एक बॉक्स आएगा।
अब यहाँ पे एक बॉक्स आएगा। बॉक्स में तीन ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है वीडियो में। यस, नो, कैंसिल। अगर आपको कुछ और ईमेल आईडी ऐड करना है तो आप यस पे करेंगे, अगर नहीं करना है तो नो, अगर कैंसिल करना चाहते हैं तो कैंसिल कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमने यस किया, यहाँ पे एक बॉक्स आया यहाँ पे। अब इस बॉक्स के अंदर आपको ईमेल एड्रेस टाइप करें, यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के बाद आपको अगर नेम देना चाहते हैं नाम भी दे दे, उसके बाद ओके कर दे। अगर नहीं करना चाहते इसे क्लोज कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सेंड डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दें, या आपका डॉक्यूमेंट जो है मेल हो जाएगा और यहाँ से आप क्लोज कर सकते हैं इसको। इस तरह से आप मेल मर्ज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं।
आइए अब मैक्रो के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं मैक्रो से क्या होता है? मैक्रो की मदद से आप मैसेज को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप टेक्स्ट या पैराग्राफ के शॉर्टकट बना सकते हैं, जिसे आप बाद में कभी भी और किसी भी पेज पर उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से इसका उपयोग करना सीखें।
आइए अब मैक्रो के लिए वीडियो को देखते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टूल विकल्प पे लेकर आएँ, क्लिक करें यहाँ पे। उसके बाद मैक्रो लिखे हुए विकल्प पे लेकर जाएं। इसके ठीक सामने एक बॉक्स आ गया, यहाँ पे आपको रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक करना है। अभी आपका मैक्रो रिकॉर्ड होगा। जो भी आप टाइप करेंगे अपने राइटर के पेज पे उसे यह रिकॉर्ड करता जाएगा। अब हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं अपने राइटर के पेज पे, यह अब मैक्रो के द्वारा रिकॉर्ड हो रहा है। आप इसके अंदर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, चाहे अपना नाम, address, contact number, email address, जो भी आप चाहें टाइप कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे पॉइंटर लाना है और स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका यह मैक्रो जो रिकॉर्ड हो रहा था वह रुक जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। अब यहाँ पे अपने पॉइंटर को रखना है और मैक्रो के नाम टाइप करना है, जो भी आप नाम देना चाहते हैं आप यहाँ पे नाम टाइप कर सकते हैं।
उसके बाद आप सेव यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह मैक्रो अब सेव हो गया। अब मान लीजिए हमें दूसरे राइटर के पेज पे आ गए। अब हमें वह पूरा लाइन चाहिए। तो या तो हम पूरा अपना एड्रेस या जो हमने टाइप किया है उससे दोबारा से टाइप करेंगे। लेकिन अगर हमने मैक्रो रिकॉर्ड कर रखा है तो हम मैक्रो के द्वारा डायरेक्ट उसको अब किसी भी पेज पे ला सकते हैं। इसके लिए आपको टूल्स पे जाना होगा। यहाँ पे क्लिक करना होगा, उसके बाद मैक्रो, फिर उसके आए हुए बॉक्स के ठीक बाद आपको ऑर्गेनाइज मैक्रो पे जाना है। यहाँ पे ओपन ऑफ़िस बेसिक सेलेक्ट करना है। अब इस बॉक्स के अंदर आपको जिस नाम से आपने सेव किया है, उस नाम के टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लें और फिर उसके बाद अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आए रन पे और यहाँ पे क्लिक कर दें। जब आप रन पे क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका कर्सर होगा, वहाँ पर वह पूरा टेक्स्ट जिसे आपने रिकॉर्ड किया था मैक्रो के द्वारा, वह पूरा टेक्स्ट ऑटोमेटिक आपके राइटर के पेज पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप मैक्रो का उपयोग कर सकते हैं।
अगला ऑप्शन कस्टमाइज का है। क्या आप जानते हैं कस्टमाइज से क्या होता है? कस्टमाइज ऑप्शन की मदद से आप मेनू बार को कस्टमाइज कर सकते हैं, उसके ऑप्शन को भी कस्टमाइज कर सकते हैं और खुद से भी अपने नाम का मेनू बना सकते हैं। यहाँ कस्टमाइज का मतलब है कि आप अपने अनुसार किसी भी ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कस्टमाइज ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर अब सीखते हैं कि कस्टमाइज विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं और इससे क्या होता है। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है टूल्स विकल्प पे लेकर आएँ, यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद कस्टमाइज विकल्प पे क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर चार अलग अलग प्रकार के ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहला ऑप्शन मेनू का है, ये बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है, अगर नहीं है तो इसे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, पहला ऑप्शन फाइल का है। इसके अंदर फाइल के सारे सब मेनू हैं। अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ से न्यू पे क्लिक करें और उस मेनू के आप नाम यहाँ पे टाइप कर दें, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है वीडियो में, और फिर ओके कर दें। इस तरह से अपने नाम से एक नए मेनू को क्रिएट कर सकते हैं। उसके अंदर ऐड करना है जो भी ऑप्शन आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं।
डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करें, क्लोज को सेलेक्ट करें, क्रिएट ऑटो करेक्ट ले लें, कंट्रोल में जाएं, जो भी आपको ऑप्शंस चाहिए या कमांड्स जो भी देना है आप यहाँ से दे सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। टेबल को सेलेक्ट करें, टेबल के अंदर जो जो ऑप्शन रखना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और ऐड पर क्लिक कर दें। वह आपके जो नाम का मेनू बनाया आपने उसके अंदर ये सारे ऑप्शन आ जाएंगे। उसमें डेटा हमने लिया, सॉर्ट ऐड किया यहाँ से। अब इसे क्लोज कर दें और फिर उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें। अब देखिए राइटर के पेज पे आपके नाम का एक नया मेनू बार बन गया। यहाँ पे क्लिक करें, जो जो ऑप्शन आपने सेलेक्ट किए थे वो सारे ऑप्शन यहाँ पे आ गए। फिर से आप टूल्स पे जाएं, क्लिक करें यहाँ पे, उसके बाद कस्टमाइज पे क्लिक कर दें। सेकेंड ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन कीबोर्ड, यहाँ पे क्लिक करें। इसके अंदर देखें बहुत सी अलग-अलग शॉर्ट कीज हैं, शॉर्टकट कीज हैं। इनमें जो भी आपको देखना चाहते हैं आप उसे देख सकते हैं ऐसे स्क्रॉल करके। उसके बाद अगला ऑप्शन आता है टूल बार्स का। टूल बार के अंदर भी ये जैसे ऑप्शन दिख रहे हैं आपको, इनको आप कस्टमाइज कर सकते हैं, यानी कि आप चाहें तो इसे रख सकते हैं, हटा सकते हैं। जो ऑप्शन आपको नहीं चाहिए उस पर क्लिक कर दें, जिससे कि जो टिक का सही का निशान है वह हट जाएगा। इसका मतलब कि आप अपने स्टैंडर्ड टूल बार में उन ऑप्शनों को हटा रहे हैं। यहाँ से आप इसे स्क्रॉल करके ऊपर जा सकते हैं या इस पर क्लिक करके नीचे की तरफ आ सकते हैं। यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं या मॉडिफाई कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पे देखें जो जो ऑप्शन हमने हटाया वो सारे ऑप्शन यहाँ से हट गए स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर से। दोबारा से आप टूल्स पे जाएं, कस्टमाइज पर क्लिक करें।
टूल बार्स के अंदर स्टैंडर्ड सेलेक्ट है। उसके बाद आप यहाँ पे न्यू पे क्लिक करें, एक बॉक्स आएगा, यहाँ पे टूल बार का नाम दे सकते हैं। अपने नाम से एक नए टूल बार को क्रिएट कर सकते हैं आप। नाम को टाइप करने के बाद नाम को टाइप करने के बाद आप ओके पर क्लिक कर दें। अब इसके अंदर जो भी आप ऑप्शंस देना चाहते हैं, इन ऑप्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं उनको। ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद कैटेगरी के अंदर आप सेलेक्ट करें जो ऑप्शन है, उसके बाद कमांड्स को सेलेक्ट करें, फिर ऐड पे क्लिक कर दें और ओके कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरीके से आपका एक और यहाँ पे आपके नाम से टूल बार क्रिएट हो गया। फिर से आप टूल्स पे जाएं, क्लिक करें, यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक करें, मेनू ऑप्शन को सेलेक्ट करें, यहाँ पे क्लिक करें। अब देखिए सारे एक एक करके सारे ऑप्शंस हैं। अब अपने नाम का जो आपने क्रिएट किया था उसको सेलेक्ट करें, फिर मेनू पे जाके क्लिक करें, यहाँ पे रीनेम करें, फिर आप टूल बार्स पे जाएं, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ से भी आप अपने नाम के जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करें, फिर टूल बार पे क्लिक करें, यहाँ से डिलीट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप ओके करें। इस तरह से आप कस्टमाइज के द्वारा आप अपने नाम से मेनू बार के ऑप्शंस को बना सकते हैं। स्टैंडर्ड टूल बार की तरह ही एक अलग से टूल बार अपने नाम का बना सकते हैं, उनके ऑप्शंस को रख सकते हैं, हटा सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी राइटर की फ़ाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने टेबल मेनू का अभ्यास किया और टूल मेनू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा।